हरे कृष्णा। भगवद गीता के इस वीडियो में हम दूसरे अध्याय का 35वां श्लोक पढ़ना शुरू करेंगे, 2.35। ये पिछला श्लोक है 34, जिसमें हमने ये बात की थी कि सम्मानित व्यक्तियों के लिए अपयश तो मृत्यु से भी बढ़कर है। भगवान ने कहा था अगर तुम युद्ध छोड़ के भागे तो लोग तुम्हारे बारे में गलत ही सोचेंगे। 35वें श्लोक में भी भगवान वही बात कर रहे हैं। जिन जिन महायोद्धाओं ने तुम्हारे नाम तथा यश को सम्मान दिया है, ऑब्वियसली भाई वर्ल्ड के सबसे, पूरी दुनिया के सबसे मजबूत योद्धा को सम्मान तो मिलता ही था, तो जिन जिन महायोद्धाओं ने तुम्हारे नाम तथा यश को सम्मान दिया है वे सोचेंगे क्या कि तुमने डर के मारे युद्ध भूमि छोड़ दी। अब हर किसी को थोड़ी पता कि तुम्हें अचानक भीष्म पितामह से प्रेम हो गया, गुरु द्रोण से हो गया, वो ठीक है, वो तो पहले से ही था, बट आपने इस ग्राउंड पर कि भाई जो है पारिवारिक कल्याण कार्य, सामाजिक कल्याण कार्य बंद हो जाएंगे, अवांछित संतानें हो जाएंगी, वो जो फर्स्ट चैप्टर में बातें थी, आपने उन लॉजिक्स को सोचकर छोड़ दिया। ये कहाँ किसी को पता चलता है। अब जैसे कई बार अखबार में आ जाता है किसी बड़ी पोस्ट के व्यक्ति को, किसी कंपनी के सीईओ या कोई बहुत बड़ा व्यक्ति है, किसी भी पोस्ट पे अचानक रिजाइन कर देता है, लोगों को बस इतना ही पता चलता है कि वो चला गया छोड़ के, लेकिन ये नहीं पता चलता क्यों। अब यहाँ भी लोग तो यही सोचेंगे ना, भगवान खुद कह रहे हैं वे सोचेंगे कि तुमने डर के मारे युद्ध भूमि छोड़ दी। वही ऑब्वियस रीजन लगता है कि भाई इतनी चारों तरफ इतने सैनिक थे, उनको देख के अर्जुन डर गया और वे तुम्हें तुच्छ मानेंगे, छोटा। 36 श्लोक, तुम्हारे शत्रु अनेक प्रकार के कटु शब्दों से तुम्हारा वर्णन करेंगे। होता ना, कमजोर, डरपोक, है ना, कुछ भी ऐसे शब्द बोलेंगे और तुम्हारे सामर्थ्य का उपहास करेंगे। अरे हमसे नहीं लड़ा, नहीं तो क्या बात थी। किसी भी आदमी के लिए अगर वो इस तरह से बीच मैदान में से चला जाए अपने कर्म को छोड़ के, कोई भी, मैंने जैसा कहा, तो लोग तो नेगेटिव फिर बोलेंगे ही। और भगवान पहले ही कह चुके हैं कि भाई अगर तुम्हारा अपयश फैलेगा तो ये तो मृत्यु से भी बढ़कर होगा। खैर, 37वें श्लोक में पूछते हैं क्या लिखे हैं भगवान ने। फिर कह रहे हैं कुंती पुत्र, यदि तुम युद्ध में मारे जाओगे तो स्वर्ग प्राप्त करोगे। ये बात भी पहले भगवान ने कही थी कि युद्ध के समय में स्वर्ग के द्वार खुल जाते हैं, लड़ो और एटलीस्ट स्वर्ग प्राप्त करो। तो यहाँ भगवान फिर कह रहे हैं यदि तुम युद्ध में मारे जाओगे तो स्वर्ग प्राप्त करोगे और जीत गए तो पृथ्वी का साम्राज्य भोगोगे। यानी भगवान अर्जुन को मोटिवेट कर रहे हैं युद्ध करने के लिए और ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि दोनों ही सिचुएशंस में तुम्हारी जीत है। अगर मान लेते हैं सो कॉल्ड हार भी गए और तुम्हें ये शरीर छोड़ना पड़ा तो तुम्हें स्वर्ग मिल जाएगा, और जीत गए तो धरती तुम्हारी।
इसलिए दृढ़ संकल्प करके खड़े हो। संकल्प भी हो तो दृढ़ हो। हमारे अंदर भी यही कमी है कि हमारे जो संकल्प होते हैं वो दृढ़ नहीं होते। हम सोच लेते हैं, फिर 2-4-6 घंटे में हार मान के लगता है यार कुछ नहीं होगा, छोड़ दो। Bhagwad Gita time and again हमको ये गाइडेंस देगी कि जो भी संकल्प हो वो दृढ़ हो, मजबूत हो, तब तो उसमें कुछ फल यानी कुछ रिजल्ट निकलेगा। इसलिए भगवान कह रहे हैं दृढ़ संकल्प करके खड़े हो जाओ और युद्ध करो। क्लियर इंस्ट्रक्शन है। 38वें श्लोक में भगवान कह रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक है, बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक है कि तुम सुख या दुख, हानि या लाभ, विजय पराजय का विचार किए बिना युद्ध के लिए युद्ध करो। यानी युद्ध के लिए युद्ध करो माने अपना कर्म समझ के कर्म करो। ऐसा करने पर तुम्हें कोई पाप नहीं लगेगा। पाप तो लगना ही नहीं है जी। अब अगर कोई भारतीय सैनिक युद्ध के समय अपने किसी भी शत्रु को मार दे तो उसको कोई वो थोड़ी है कि हाँ जी आपने मार दिया, वो तो मारने के लिए तो है। तो पाप का तो प्रश्न ही नहीं है। जब धर्म युद्ध है, स्वयं भगवान खड़े हैं और बार बार बोल रहे हैं खड़े हो जा युद्ध कर, तो पाप का तो प्रश्न ही नहीं है। क्या पाप क्या पुण्य, जब भगवान ने स्वयं अगर कोई इंस्ट्रक्शन डायरेक्ट दे दी, उसके बाद भी अगर हम उसको ना करें तो रादर वही पाप है। तो इसलिए भगवान ने पहले ही कह दिया कि तुम युद्ध करो, तुम्हें कोई पाप नहीं लगेगा। और उन्होंने साफ साफ बोल दिया, ये हमारे लिए भी है कि हमें अपने कर्म पे ध्यान देना चाहिए, सुख या दुख के बारे में नहीं सोचना चाहिए, हानि या लाभ के बारे में नहीं सोचना चाहिए, विजय या पराजय का विचार नहीं करना चाहिए। एक्चुअली ये विचार क्यों नहीं करना चाहिए? कोई आदमी कहे जी ये क्या बात हुई, हम जब कोई काम करेंगे तो सोचेंगे ना कि जीत होगी कि हार होगी। इसलिए कि आपके हाथ में कर्म है, कर्म करो, उसका रिजल्ट आपके हाथ में नहीं है। आप सोचते भी रहो, सपोज आपने एक एग्जाम दिया, अब उसमें कितने मार्क्स आएंगे, बेशक आप चाहो तो सोचते रहो, लेकिन सोचने का कोई फायदा है नहीं। आपके हाथ में था पढ़ना, आपके हाथ में था तैयारी करना, वो आपने कर ली और आपने वो परीक्षा दे दी। अब उसमें आप फेल हो गए कि पास हो गए, सोचने से कुछ नहीं होगा। जो कुछ आपके हाथ में था वो कर लो, कर लिया, खत्म। यही भगवान कह रहे हैं कि विजय या पराजय, इस पे मत सोचो भाई, अपना युद्ध करो, अपना कर्म करो, ना कोई पाप है। सुख दुख लाभ हानि ये सब चीजें द्वंद्व हैं, दो हिस्से हैं एक ही चीज के, इनके ऊपर फोकस मत करो। इस वीडियो में इतना ही। आपसे यही प्रार्थना कि आप इस वीडियो को एटलीस्ट किसी एक व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़रूर फॉरवर्ड करें, शायद किसी को लाभ हो, शायद कोई भगवद गीता पढ़ना चाहता हो, उस एक व्यक्ति को ढूंढें। मैं भी उसी एक व्यक्ति की तलाश में इतनी मेहनत कर रहा हूँ, आप भी मेरे को थोड़ा सहयोग करें। और अगर आप हमारी व्हाट्सएप कम्युनिटी से जुड़ना चाहते हैं तो जो वीडियो पर नंबर दिया उस पर अपना नाम लिख कर भेजें। हरे कृष्णा।